कम कीमत, नया रंग रूप, कल लॉन्च होगी ओला की सबसे किफ़ायती इलेक्ट्रिक स्कूटर, कीमत है बस इतनी। Ola S1 Air में कुछ नए बदलाव किए हैं, इसमें बैटरी पैक से लेकर मैकेनिज्म तक कुछ परिवर्तन देखने को मिलेंगे। ये स्कूटर पहले से और भी बेहतर परफॉर्मेंस देगी। ये ब्रांड के पोर्टफोलियो का सबसे सस्ती स्कूटर है, लेकिन कम दाम में खरीदने के लिए ग्राहकों के पास महज इसी महीने तक का मौका है। देश की प्रमुख इलेक्ट्रिक टू व्हीलर निर्माता कंपनी ओला कल्याणी की 28 जुलाई 2023 से अपने नए electric scooter Ola S1 Air के लिए purchasing window purchasing window open कर रही है। कंपनी ने अपने आने वाले इस स्कूटर की कीमतों का ऐलान पहले ही कर दिया है, जो कि इसे ब्रांड के पोर्टफोलियो का सबसे सस्ती स्कूटर बनाता है। इस स्कूटर को कुल तीन वेरिएंट्स में पेश किया जा रहा है, जिसकी शुरुआती कीमत एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे एक्स शोरूम तय की गई है। ध्यान रहे कि ये इंट्रोडक्टरी प्राइस तो ये कीमत केवल 31 जुलाई तक के लिए ही वैध होगी, इसके बाद स्कूटर के दाम बढ़ा दिए जाएंगे। ऑफर खत्म होने के बाद इस स्कूटर की शुरुआती कीमत एक दशमलव एक नौ लाख रुपये से शुरू होगी, यानी कि ग्राहकों को तकरीबन दस हज़ार रुपये और ज़्यादा देने होंगे। कंपनी अगस्त महीने से ही इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की डिलीवरी भी शुरू करेगी। ओला ने बीते साल अक्टूबर महीने में S1 Air को अपने सबसे किफ़ायती मॉडल के तौर पर पेश किया था, जो कुछ खास कमाल नहीं कर सका। अब कंपनी ने इसमें कुछ नए बदलाव किए हैं, इसमें बैटरी पैक से लेकर मैकेनिज्म तक कुछ परिवर्तन देखने को मिलेंगे, जिसको लेकर कंपनी का दावा है कि ये स्कूटर पहले से और भी बेहतर परफॉर्मेंस देगी। इस स्कूटर को नए neon green neon green colour में पेश किया जा रहा है, जो कि काफ़ी आकर्षक है। कैसी है नई Ola S1 Air? Company का दावा है कि इस स्कूटर की टेस्टिंग पाँच लाख किलोमीटर तक की गई है। शुरुआत में इसे 2.7 किलोवाट मोटर के साथ पेश किया गया था, लेकिन अब इसे 4.5 किलोवाट यूनिट के साथ अपग्रेड किया गया है। इसमें बैक ड्राइव के बजाय हब मोटर का इस्तेमाल किया गया है, जैसा कि आपको S1 और S1 Pro में देखने को मिलता है। इसके अलावा कंपनी ने इस स्कूटर में कुछ और भी बदलाव किए हैं ताकि इसकी कीमत को कम किया जा सके, जैसे कि इसमें फ्रंट में मोनोशॉक सस्पेंशन के बजाय टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन दिया गया है। वहीं पीछे की तरफ भी यही बदलाव किए गए हैं। स्कूटर में ब्रेकिंग के लिए फ्रंट में डिस्क ब्रेक और पीछे की तरफ ड्रम ब्रेक दिया गया है। इसके अलावा पीछे के हिस्से में दिए जाने वाले ग्रैब रेल को भी बदल दिया गया है। बैटरी पैक और driving range. Ola S1 Air में कंपनी तीन किलोवाट की क्षमता का बैटरी पैक दे रही है। ओला इलेक्ट्रिक का दावा है कि ये बैटरी सिंगल चार्ज में 125 किलोमीटर तक का ड्राइविंग रेंज देती है। हालांकि अभी इसके चार्जिंग टाइम के बारे में कंपनी की तरफ से कोई जानकारी साझा नहीं की गई है। इसकी टॉप स्पीड पिचासी किलोमीटर प्रति घंटा है और ये तीन ड्राइविंग मोड्स के साथ आती है, जिसमें इको, नॉर्मल और स्पोर्ट मोड शामिल हैं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।